लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें जबके लेंटे सेके लोडेरी आइकन को प्रेसराइब करेंग Candation कि शुझे करें लोडे या बेल राइकन करेंगा करेंग है की的话 बार्स करेंगे करेंग करेंगे झाद दुझे तवर सक्ष्छरां हभाया की की काईवच्वार उतुम कर दो कर दो कि नालंदा घाटी में आज जो शांती का माहौल बना है वो इनकी दिनराप की कोशिशों और मेहनत का नतीजा है करनल आनंद विराच के जाने से पहले उस इलाके को लोग मौत की घाटी के नाम से पुकारते थे मगर उनके पहुँचने के बाद वो हजारों लोग जो आतंक के डर से घरवार छोड़कर चले गए थे दुबारा आकर उन्होंने वहाँ बसना शुरू कर दिया है दो साल के इस छोटे से अरसे में बीस हजार से भी अधिक आतंक वादियों को गिरवतार किया जा चुका है और गिंती के कुछ लोग जो बच गए हैं अपनी जिंदगी बचाने के लिए इधर उधर भागते फिर रहे हैं शांती का माहौल बनाने के लिए सरकार करनल आनंद विराज को शांती चक्र से सम्मानित करती है करें आपके अब इसमे सदूर में अधर कम परकी जिए हमचने की तो इसी करते चाहरत है क्याश्त बनाता करें फाद है यह था हम समर्पिद चंगीयों का तो ये भेट हम तुम्हें पहले भी दे सकते थे, मगर हम उस दिन का इंतीजार कर रहे थे जिस दिन तुम अपने बहादुर करणल विराज को शांती चक्र से सम्मानित करोगे उसी दिन हम उसे तुम लोगों के सामने हमेशा हमेशा के लिए शांत कर देंगे यह हमारा प्रण है कि हर उस सफसर को जिसको तुम्हारी सरकार हमारे इलाके में भीजेगी हम उसके साथ में यही सलूख करेंगे और शायद इससे भी पत्तर हम आजाद हैं और हम अपनी आजादी की जंग उस दिन तक लगते रहेंगे जब तक सारी दुनिया की नजरों में हम आजाद न कहलाएं हम तुम्हें एक महीने का वक्त देते हैं हमारे इलाके में तुम्हें जो अपना आर्मी बेस बनाया है वो हाट जाना चाहिए तुम्हारी सरकार ने अगर हमारी शर्त न मानी तो हर वो शक्स जो हमारे इलाके में तुम्हारी सरकार का हमदर्द है उसे नर्क पहुँचा दिया जाएगा और तुम्हारे मुल्क को वो तुफ़ा दिया जाएगा कि आने वाली नसले कभी भूला नहीं पाएगी एक महीना, सिर्फ एक महीना बर्सों की मेहनत के बाद हमने अपने विदेशी दोस्तों से न्यूक्लिर बॉम हासिल किया है अब इसका इस्तमाल छोटे छोटे मेरे भाई हम तुमको इन बहुत बड़ा मिशन सौपने जा रहे हैं यू समझ लो कि आज तक हमने जो कुछ भी किया है वो कुछ नहीं है यह बॉम लेकर तुम रूप नगर जाओगे और हमारे सिग्नल का इंतिजार करोगे एक महिने तक अगर इन कुट्टों ने हमारी शर्तों को नहीं माना तो तुम इस बॉम का धमाका करोगे जिसकी आवाज सारी दुनिया में गुझेगी और इस मुल्क की आने वाली नसले कभी इस तबाही को भुला नहीं पाएंगे आप सब यह जानते होंगे कि आज हमारे स्कूल में कौन आ रहा है सर हमारा कैलकूलेशन कहता है कि मंतरी महदे आ रहे हैं और आप सब यह भी जानते होंगे कि उन्होंने हमारे स्कूल को कितना डोनेशन कितना डोनेशन देने का एलान किया है 25 लाग और आप सब यह भी जानते होंगे कि उस 25 लाग रुबहे पर हमारे स्टूडेंट पानी फिर सकते हैं कि अधियर के तारिफ है तो मैंने जमीन आस्माल एक कर दिया दिस्टिब्लिन के बारे में यहां तक कह दिया अगर हमारी स्कूल में एक चोटीजी सुई भी गिर्ती है तो इसको रहने दो इतना जुट बोला है कि अब तक नीरी जबान चल रही है में एक बात कान खोल कर सुन लीजिए आप लोग ये सर अगर मंत्री जी के सामने जरा सी भी घडबड हुई तो पचीस लाग रूपे तो गए हाथ से मगर उसका असर आपकी सेलरी भी पपड़ सकता है खांसी बंद इसलिए आप लोग अपने स्टूटेंट को अची तरह समधा जीजिए कि जब जंडा मंदन के समय नैशनल अन्थम का रिकॉर्ड बजेगा तो सर्फ सांस रोक कर सिर्फ जंडे को सनामी दें इसलिए रिकॉर्ण चैंजटों सकता है पतानी एकासे क्योंक भूई कर एдला क्योंक आरी जोरावभोडब सरत को है चीजिए बढूक किस पांथ का गुर्मोनिंग तुम्हों यहां क्या कर रहे हो मैंने सुभा नो बजे मेरे आफिस में आने के लिए का था नौ आपकी आफिस में तो खड़े हैं सर पता निया सभे सभरे आपका आपका आफिस फर्स लोर से किसी ने गार्डन में शेफ्ट कर दिया मेरा ऑफिस तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है कि अजी नया व्याइपी कौन आ गया हमारे स्कूल में यह कोई व्याइपी नहीं हमारे स्कूल का टीचर है टीचर है तो इसका इतना सौगत क्यों किया जा रहा है यार क्या पता देख ले न प्रिंसिपल साब इसकी तारव में जमीन तक सेना इनकी इन्सानित की जितनी भी तारीफ की जाएए वो कम है जब खुद स्टूडन थे तो दुनिया इन्हें इन्सानियत का नमूना कहती थी अगर इन्होंने ज्यादा तालिम हासल कि होती तो यह साइंटिर्स हो सकते थे इंजिनियर हो सकते थे एक महान कभी हो सकते थे मेंनी नाजर में एक टीचर होना सब्से ज्यदा महान है अर सबसे बड़ी खुशी के बात यह है करने कि ये ऐसी स्कूल के स्टूरं को ग्राग से पढ़ाने आए इनके दिल में ने किता जजबा है सूदन के लिए कितना प्यार सोले के लिए कि प Arms Demis इसके पाल सबते घाल हुँ इस का अब माला में भी ज्यादा पूल नहीं है है कि खास घांइ इस अ सब्सक्राइब कि अपार यह अपार इस अप अप गुद दू गुद मॉर्ण गुद मॉर्ण लिस सिट आउ तू यह और यह क्या सर आप हम लोगों पर सख कर रहे हैं ये तो हमारी बेस दी है सर यह दू नहीं है, to every action there is an equal and opposite reaction, this is Newton's law, जब मैं student था, तो मैं भी अपने teachers को किसी ना किसी तरह तांग किया करता था, तो मैंने सोचा काई तुम लोग भी मेरे साथ वही ना करो, इसलिए मैं आपने तसलिक कर रहा था, फुर्सी की टांगे थोड़कर teacher को गिराने का तरीखा तो बहुत पुराना हो गया है sir, आजकल तुम यह सब केजी में होता है, हम लोगों का level तो कुछ और है sir, किसका मतलब तुम लोगों ने मेरे लिए कुछ और सोच रहा है, यह क्या sir, आप तो पहले से ही डर गया, खबराइए मन, बैच चाहिए, प्रिंसिपल साब ने तुम लोगों को मेरे बारे में बताई दिया होगा, अब मैं तुम लोगों के बारे में जानना चाहता हूँ, तुम्हारा नाम क्या है, आभी का नाम है sir, Ajay, good, फिर तो तुम काफी हुश्या रहोगे, आहां, बाकि सब मामलों में, सिर्फ पढ़ा ही चंकी, नेक्स्ट, Govinda sir, Govinda, next, शिल्पा, तुम लोगों के नाम सुनकर मुझे ऐसा लगता है कि मैं क्लास्रूम में नहीं, सिनमा घर में बैटा हूँ, चलो, let's come to the point, good morning teacher, good morning, sit down, thank you, I'm sorry, ये मेरा period है, आपको गलत फेमी हुई है, time table के इसाब से मेरी class है, लगता है आप अजी नए नए आये है, हो सकता है आपको जो time table मिला है, उसमे कोई printing problem हो, मगर आप किसी भी student से पूछ लीजिए, ये English period है, क्यों आजे, हाँ सर, हमारे time table के हिसाब से भी ये English period ही है, मगर मुझे लगता है time table कुछ बदल गया, अच्छा होगा अगर आप office जाकर चेक कर ले क्या कहा आपने, मैं जाकर चेक करूँ, देखिए मैं school में पिछले तीन साल से पढ़ा रही हूँ, और आप आज ही आए है, मैं senior हूँ और आप junior, इसलिए आप जाकर चेक कीजे, मगर principal साब ने, please don't waste my time, excuse me, आपका नाम, जाया, sorry जाया जी, sorry students, it's okay, it's okay, आजे बाबू, हमारा calculation कहता है, कि आप जिस class में गए थे, वो class भी correct थी, और आपका period भी correct था, फिर वो teacher कौन थी, teacher नहीं, जाया, student, student, बहुती naughty student, hostel में रहती है, पढ़ाई लिखाई में number one, खेल कूद में number one, और रेंगिंग में भी number one, अरे teacher को class से निकाल देती है, जब तुम लोगों का लेवल कुछ और मुझे पहले ही समझ लेना चीए था, नो का खा गया, खायर, तुम लोगों के मैंसे जया कौन है? Good morning, sir, and I'm sorry. Get up, get up, तुम्हें बैठने के लिए इसने का, और sorry बोलतेने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्या सोचकर तुमने यह हरकत की, बोलो? आप ही ने तो कहा था, sir, to every action there is an equal and opposite reaction, Newton's law. अपने आपको बहुत होशे और अकलमन समस्ती हो, मुझे पता है, तुम पढ़ाई लिखाई, खेल कूद, बाकी सब चीजों में नमर बनो, मगर discipline में worst हो, बस यही एक बुराई है, जो तुम्हारी सारी खूबियों को ढखने के लिए काफी है. गलती हो गई, sir, मगर इन सबने मुझसे यह शर्ट लगाई थी, कि मैं नए टीचर को बेवकूप नहीं बना सकती, इसलिए मने. हम हिंदुस्तानी और अंग्रेजों के बीच में सिर्फ यही एक फर्क है, अगर उन्हें काटा चुप जाए, तो वो कहेंगे, I stepped on the thorn, मेरा पैर काटे पर पढ़ गया, और इसी बात को हम हिंदुस्तानी कहेंगे, काटा मुझे चुप गया, जैसे कि काटा खुद चलकर आ अच्छे! हमार बच्पन का दोस्त, कैसेन है तौन से कैसेन हैyu अरे यह आंकर फार पार के का utilizz हुत, हम का पैचान点 आहीं, हम तो हार बच्पन का दोस्त है शरुदRIS अजिए आ थिये यहां चिपक के रहेंगे और यह सुस्रा बड़त पड़त आध हमाद टीचर बनके यहाई कवा अपनी जगा पर जाकर हमका बॉलने पे का बॉलने पे इंकम टेक्स है का अरे तुम लोग जाना तो एक दिन का हुआ का हुआ यह लड़कियों को छेड़ने की इरादे से उ का प मैं आका टीचर हूँ और तुम मेरे स्टुडेंट इजट तो तमीज से बात करो अच्छा बच्पन में तो बहुत बड़ी-बड़ी बात करत रहे कि तू हमार दोस्त है हमार जान है तू हम तो हाल लिए कुछ भी कर सकत है और अध हमका हमका तमीज तो इज़त सिखावत हो अपनी जगह पर बैठो बैठो वहां कि अपनी जगह जाके बैठो वहां कि जाइत है तो कहीं तो हम जाइत है लेकिन हमका तूसे यह उमीद ना ही थी अरे भूल गया हूँ दिन जब स्कूल के बाद चने खाकर घर को जाया करता था अरे गुली डंडा कंचे पतंका साथ था हमार और यह एक ही जटके में सब कुछ तोड़ दियो छोड़ो मामा शांत हुई जाओ अर कैसे छोड़ो भांजा हमार दिल दिखुआया आई आज मैं तुम लोगों को लिट्रेचर में एक तुम खड़की हो गई बैल सर पैट जाओ कोई बात नहीं आज पहला दे में कम से कम एक लाइन तो पड़ाओंगा पैट जाए सर गेम्स पीरियर्ट चैया कुल्स बोईस अरे अधिया बाबा मुंचाई तक हादगाड़ी मैं पहुंचा दे नहीं बेटे तुम ज़रा पीछे से धक्का दे दो बस अरे आए आए ये ये जवानों का काम है आए आए लीजिए आप जित करते हैं तो अ अ यह आए हुए टीचर को तूम जरूर से जादा हितंग लए करना ही पड़ेगा ना हुर्वान शारी है लो थांक यू यह तुम लो भार क्यों घुमरी हो अरे इस्पूल में छुटटी हो तो बेटके पढ़ाई करनी चीए, क्यों पढ़ाई करो? टेक एस सार, बाई! थांक्यू बॉर्णिंग, सर्थ बॉर्णिंग थांक्यू मुझे मालूम है, यह खुबसूरत पेंटिंग किस ने बनाई है, लेकिन आज बेकार की बातों में बहस करके, मैं अपना वक्त बरबाद नहीं करना चाहता, अपनी किताब देना? यह लीजे सर्थ मुझे तुम्हारी किताब नहीं चाहिए तुवेट मेरी किताब में कोई नुक्स है, सर। बस नहीं चाहिए, क्या दिया ना? आप हरी क्लास से मेरी इंसल्ट कर रहे है, सर। आपको वज़ब बताना होगी, आखिर आपको मेरी किताब क्यूं नहीं चाहिए? मैं वजे बताना जरूरी नहीं समझता जो अपनी सीट पर जागर बैठो अरे ओ अजे हमार मतलब है सर कल तुमने किताब खोली तो घंटी बज गई आज कई ऐसा ना हो कि किताब भी ना खोले और आऊ हो जाए का हो जाए आऊ हाँ इमा पेक तुम धगरते रहोगे तो हमका पढ़ाओगे कब भाई हमार बढ़ाई का नुकसान होत है ना मुझे पता है तुम्हें पढ़ाई का कितना शौक है शगुन अपनी सीट पर बैठ जा चांते हो और यहारत कब खेलाती है वैसे यह तो बहुत ही बेतुका सवाय लेकिन एलिचे वरी-वरी तुम्हारी यह हरकत देखकरी तुमसे पूछाऊ मैं पता नहीं नहीं क्या हो गया है जब से deeply changed अगर किसी वज़े से तुम्हारे होट सूख जाए तो तुम क्या करोगे जारा करके बताओ हाँ और तुम नीला और तुम सब लोग जारा करके बताओ अगर मैंने ऐसे किया तो यह मुझे क्यों डाट रहे है सर आपी कर रहे है कि अगर है तुम्हार स्टूडेंट थो तुम हर सुपिंड़ नंबरवान लेकिन मेरा स्कूल में दूसरा दिन है मुझे एक लेसन तो पढ़ावे दो तो मैंने कब रोका है सर बढ़ाए अज मैं सबसे पहले तुम्हें कि आइह है कि अब आई कि अब आई कि अगुन अरे का हुआ मामा इस सड़े हुए तब लगी भैंस के तरह का है बैठे हो अब क्या बताए भाणजे आज हम क्लास में सो गए थे ना उसे मास्टर आजय ने हमका एक हपते के लिए बेंच पर खड़ा होने की सजा दी है अब हमार चटी छो करिया के सामने शरम लागत है ना नीचे से सब आऊ हम क्लास में नहीं जाऊंगा अरे गबराते का हो मामा हम तुम का है संदर की बताऊंगा अर तरह कान को यहां लाओ आओ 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 गुद्मार नीच पर खड़े होने के लिए कहा था लगता हो भूल गया है आओ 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 शगुन नीचे उतरो तुम्हार हुकामी तो पूरा कर रहे है सर तुम ले कहा की खड़े हो जाओ आओ इस यह क्लास में कच्छा पहन कर आने की क्या ज़रो थी वो क्या है सर आज गेम स्पिरेट है ना इसलिए चका यह सब का है यह सब तो कच्छा पहन करनी है तुम क्या स्पेशल हो सर हमें खेलने में बहुत तकलीफ हो थे ना अपने आराम के लिए हम यह कच्छा पहन है तो मेरे आराम के लिए काम करो साथ दिन तक स्कूल में नजर मत आना आओ अजे हमार बात सुरू आउट सुन्दर कांग सुन्दर हनुमान जी का दूसरा नाम भी है इसलिए इसमें हनुमान जी के चरित्र के बारे में भी बताया गया है आज से इस क्लास में या तुम रहोगी या मैं बोलो बाहर कुन जाएगा सर आप क्यू तकलीफ करते है मैं ही चली जाती हूं सर पिंसिपल साब गुद मारीं गुद मारीं स्रॉड मिस्टर आजे डियो साहब है आप मिस्टर आजे है क्या पढ़ा रहे हैं बच्चों को सर वो सुन्दर कांग पढ़ा रहा था सबको कुछ पूच सकतो ही नसे सर इस विश्य में अभी-अभी मैंने थोड़ी सी जानकारी दिया है कुछ ज्यादा नहीं पूछूंगा वाट इस सुन्दरकान आप में से कोई बता सकता है सर येस दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो आपने आपको भ्रहम से बचा सके और जब इंसान को भ्रहम हो जाता है तो वो कही का नहीं रहता है सुन्दरकान की शुरूआत में रामचंदर जी को याद करते हुए अशोका वाटिका में माता सीता रोने लगती है ठीक उसी तरह दूसरी तरफ रामचंदर जी अपनी प्रिय पत्मी सीता जी के बारे में सोचते है कि वो कैसी होगी और कहां होगी और इसी सोच में जंगल में भटकते हुए वो भी रोने लगते है ठीक उसी समय रामभग धनुमान माता सीता से अशोका वाटिका में मिलकर उन्हें शीराम की मुदरिका देते हैं माता सीता मुदरिका देखते ही अपने ब्रह्म से मुक्ति पा लेती है क्या वो दुबारा शीराम की बर्षम कर पाएंगिया नहीं ठीक उसी तरह जब राम भग धनुमान वापस लोड़कर श्री राम को सीता जी के बारे में बताते हैं, तो उन्हें भी अपने ब्रह्म से मुक्ति मिलती है, और उन्हें फॉरण एक दूसरा ब्रह्म जकर लेता है, कि सीता जी से उनकी भेठ हो पाएंगी या नहीं, श्री रा अब भी मेरा बाहर जाना जरूरी है या चु कर तूसरा जरूराओ है तुम रुको पहले मुझे फॉन करने दो मेरी गल्पन्स हो जाएगी प्लीज चुप पहले मैं फॉन करूंगी क्या बात है सर आप कुछ पारिशान लग रहे हैं अरे सुमेने का टेलीफून का बिल कितना आ गया है देखो मैं कभी इतना फोन करता नहीं है अगर मुझे फोन जाता हूँ इतने पैसे कभी आते क्या मिश्य बाख एक पेटी ले पिछले आते गहंटे से तुम बात कर रही हो वो स्टेडी पर जानती हो कितना मिलाएगा इसलिए तो रात में फोन करती हूँ पापा हमारे यहां रात में पैसे नहीं लगते हमारे प्रिंसिपल साब बहुत ही अच्छे है वो बिल खुद देते हैं पता है आपको मैं आपके साथ एक और घंटे तक बात कर सकती हूँ हां एक घंटा अटेंशन अटेंशन प्लीज एक कुछ क्या बनी सुनिये आज हमारे साइंस और मैद कर दोनों टीचर नहीं है आज क्लास बंद क्या बात है क्यों शोर मचा रहे हो इतना सुर्य आपका पीरियद नहीं है जानता हूँ मगर प्रिंसिपल साब ने मुझे इसली भेजा है ताके तुम लोग इतनी शरारत आपना कर सको कि आसपास के स्टूडन्स भी पढ़ना सके आओ अच्छंके प्रेजन सर निलम आयों सर कोवेंद मौजूद हूं सर सो नाम लगता है मेरे आने से तुम लोगों कुछ ज्यादा ही दुख हुआ है नहीं तो और क्या सर खुशिया मना है सोचा था दो पीरे खाली है नाचेंगे गाएंगे खूब मस्ती करेंगे अगर तुम लोगों के नाच गाने और मस्ती में मैं भी शामिल हो जाओं तो किसी को एद्राज तो नहीं होगा वाट यह आप क्या कह रहें सर सही कह रहा हूं तो कम आँ जोई में नाचो गाओ फिल्म दिखाओ मौच मजे की यह घड़ी मौच मजे को उम्र पड़ी है पड़ने की है यह घड़ी आदत बुरी यह फिल्म की बाते करो तुम इल्म की नाचो गाओ फिल्म दिखाओ मौच मजे की यह घड़ी और मौच मजे को उम्र पड़ी है पड़ने की है यह घड़ी मौच मजे की यह घड़ी मौच मजे झालना पालना मौच मजे चंके, प्रेजन्ट सर, नीलम, ये सर, वीर भगत दिंग फासी चड़ा, मनोच शहीत में अच्छा लगा, कोविंदा, क्या है सर, सो नाम, आई हो, हिस्ट्री में क्या है पसंद तुम्हें, दिख ला मुगले आजम हमें, कैसे लाए आजादी गानी जी को याद करो, उस आजादी का फाइदा हमको कुछ पा उठाने दो, उठादो, उठादो, फाइदा उस आजादी का, आजद बुरी ये फिल्म की, बाते करो तुम इल्म की, हे नचो गाओ, की में दिखाओ, मौच मजे की, ये घरी हर मौच मजे को, उम्र पड़ी है, पड़ने की है, ये घरी रड़ी है, ये घरी किताब कहाँ है घर भूलाया और तुभारी लाई हूँ अब शेक्स पीयर खोलो ज़रा क्या कर रहे हो पेंसिल चिल रहा हूँ और तुम श्याई रावे हूँ हल दिल जाने वो है साइकोलोजी लरका लरकी मिले वो है बायोलोजी अंग्रेजी लिटरेचर का अब वाकिर घंठा हम लिची नेचर रोमैर्स पढ़ाओ रोमीयो जुलीट का पढ़ाओ बचाओ बचाना रोमीयो जुलीट का आदत बुरी ये फिल्म की बाते करो तुम इल्म की और मोच मजे को उम्र पड़ी है पड़ने की है ये खड़ी आदत बुरी ये फिल्म की बाते करो तुम इल्म की रुको में लेजबां जी क्या स्कूल में यहीं सिखा जाता है मैंने क्या कि तुम अच्छी तरह जानते हो तुमने क्या किया ऐसी गंदी हरकत करते है तुम्हें शर्म में आई मेडम केक लगाने से फुट बॉल कैसे और चलती है शाहिद नहीं मालुम कहई भी जा सकती है मैंने कोई घंदी हरकत नहीं की तो शाहिद तुम्हारे दिमाग में एंड़ने जैनलों विख्यों सब्सक्राइब कोवेंद यह तुम्हारी टीचर है एक तुम्हें तमीज नहीं है क्या यह यह हमारे बीच की बात है हां तुझे बीच में आकर तमीज सिखाने की कोई जरूरत नहीं संजे शाहिद तु जानता नहीं मिनिस्टर का बेटा हूं मैं चाहूं तो इस्क कमचल, पूम आप झाल, सक्टेल प्रॉट अजब दूसार कर दूसार कर दा रंग झाल, जाल, लुट बाद। ए्यूजर। अच्वर। मुश्याव आई! चल इज जल! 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 कबार दाज़ो अपनी जगे से कोई ला! जेक कुभी नहीं छोड़ूगा! हाँ बूर रानुगा सबको! जल जल नहीं पेवोलतो! जल! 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 जापाइगे जल! एई! चल! जापाइगे जल! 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 हुआ है अब तेरा जिन्दा रहना ठीक नहीं है कुटे आई कुटे आई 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 अगी अभी आई आई स्वच्च्य आई 我是 झाल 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 ब으로ल क्षॅ। क्षू। क्षू। LOL boxing Gospel मतर इस बात का किसी को पता ना चले कि इसकी गरफ्तारी में मेरा कोई हाथ था मुझे अपनी फिकर नहीं है लेकिन स्कूल के उन बच्चों की है ऐसा नहों कि मेरी वज़े से उन पर कोई आज आ जाए आई अंडरस्टेंड मिस्टर जे लेकिन तुम नहीं जानते कि तुमने इस देश के लिए कितना बड़ा काम किया है इस बात को राजी रखा जाएगा सब्सक्राइब बंदेश आज जाएगा कि वेल ड़ान था तुम बहुत ताकतवर हो और इस्याचे उपने गोविंद की बटतमीजी का जवाब देशका ता तरह आपने से उसके अंदर गमन नहीं तूटता बलकि बदले की भावन और जाग जाती सजा देने से स्टूरी सो बदलाव नहीं आता और मैं गोवन में बदलाव देखना चाहता हुआ अब बदलाव चूटे घर और हम लोग हाथ पर हाथ धर मैंठें कुट्व ने उसको जकर लिया वारे शेर जैसे भाई को कुट्व की फॉच ने जगर लिया नहीं चुटे रिहा होगा चुटे रिहा होगा किसी भी तरह से किसी भी तरीक एसे छोटी ने हाऊगा तक उसी को तो माली है कि न्यूकलर बॉम उसने उसने कहां छेपाकर रखा है उस बॉम के बिना हम अपना प्रन, अपना वादा पुरा नहीं कर पाएंगे और आज तक हमने अपना हर वादा पुरा किया है और ये भी करेंगे का बात है मामा तारे स्टूडेंट मेदान मा है तुम यहां अकेले का कर रहे हो हम आर साथ दिन की छुटी की ना हूं सुसरे आजे ने इस बात पर हम ना पिकनिक पर जा सके ना मज़े उड़ा सके घर में पड़े पड़े बेंगन की तरह सड़ गए हम हम एकर ऐसा बदला ले कि वहराम जादा सारी जिंदगी आउ करे लेकिन जया की कितामा का रख रे हो तुम इतों का बाद में पता चले चल आउं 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 तो गुद मॉर्ण ड़ेंग केबल पर रख दो आज आपने टाय नहीं लगाई है सर क्यूं टाय लगा बेना मैं बढ़ा नहीं सकत गुस्सा क्यों होते हैं सर लेकिन अब टाइम में ज्यादा हैंसम और स्मार्ट लगते हैं हुआ हुआ होप आज तुम लोग में से कोई शरारत नहीं करेगा क्योंकि आज मैं जो लेसन पढ़ाने वाला हूं वो बहुत ही इंपॉर्टन और इंट्रेस्टिंग है का बात है मामा तर इतने बुरी तरह काहें चाओंके हिता बबाम रख दिया होगा मामा आओ आओ चैस रफारा ना मैं सो येस लागत है कि बहुत ही इंट्रेस्टिंग लेसन हुआ है उका है कि पहले सर जया को समझाएंगे ओका बाद जया हम लोगन को समझाएगी ओका बाद कहा होगा आओ देखो जया ये पहली जिया बेकरार है आई बहार है आजा मोरे साजना देखो जया ये पहली बार है पहला खत है अगर किसी के हाथ लगया तो हम दोनों की बहुत बदनामी होगी बी केफुल मुझे बिश्वास नहीं हो रहा है ये सर के अरकत हो सकती है विश्वास तो मुझे भी नहीं हो रहा है उन्हीं क्या सोचा है इस कट का जवाब देगी ये तो बहुत इंट्रिस्टिंग मैटर है तो तमझ कर बताऊंगी गुद्मोनिग बिश्वास तयली जी अब मुझे तुम्हारी किताब की कोई जरूत नी में खुद दुकान से खरीद कर लाया हूँ चाहकर बैठ चाहू का इस अपाइलेंट्स कि अगर फिर हम लोगन की पड़ाई नाई होने वाली आज का रख दिया है तुमने मामा आओ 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 जया लागत है कि मास्टर जी तुमका कुछ समझाना चाहते हैं जाओ उनका शाइब यह बहुत हो गया मास्टर जी के साथ मज़ा है जोड़ दो से जया प्लीज कम आओ जया जया के दिल में मास्टर यह दिल जया देगी मास्टर को मास्टर को जया यह दूसरी बार है यह दूसरा खाद है इस वक्त मेरे दिल और दिमाग में ऐसी हाय चल मचरी में बयान नहीं कर सकता बस इतना समझ लो मैं बहुत बेचैन हूँ समझने कोशिश करो क्या बात है दूसरी चट्टी अगर तू सर को नहीं चाहती तो मुझे बता दे मैं सर को जवाब दे दूगी अभी तक मैंने उन्हें जवाब नहीं दिया इसका मतलब यह नहीं कि मैं उन्हें चाहती नहीं oh बॉर्निंग सारा बॉर्निंग लिस्तिडाउ देर से तूमच अरे तुम्हें अब्रियल स्टूरिटेट हो इसले में तुमारे हर गल्ती को नसर अंदास करता रा दो मरता तुमको वर्निंग दी, इसके बाव जो तुमने तीसरा लव लेटर लिका हो भी अपने टीचर को, अपने घुरु को, हद होगी पे शर्मी की, अगर मिस्टर हाजे की जगा कोई दूसरा होता न, तो तुमारी जिन्दकी बरबाद कर देता, अरे ये तो इनकी शराफ है, लेकिन आपने कभी ये जानने की कोशिश की, कि ये लेटर कहां से आया है, किस ने लिखा है, और क्यों लिखा है, अच्छा, कहां से आया, किस ने लिखा, तुमने लिखा हो किस ने लिखा है, ये लेटर मैंने नहीं लिखा है, सर, इन्होंने मुझे लिखा है, क्या वक कि बहुत बदनामी होगी यहीं न और कि अगरता मैं तो मैं बदनामी और गल्ट रासे पर चलने से रोगने के लिए क्लिए करता ऑगर ऐसी बात है तो दूसरा लेटर देते वक्त यह कए क्यों कहा था कि इस वlooking दिल में धें में में कैसी हरल्चल मचिह हूई यह में बता नहीं सकता बस इतना समझ लो कि मैं बहुत बेचाईं हूं अरे आजी बाबु यह क्या चक्कर है आपके यह खत इस ने लिखा है यह करती है अप मेरा करेक्टर अच्छी तरह जानते हैं आप जानते हैं अपनी गुरु की कितनी इज़त करता हूं मैं आपकी कसम ख अगर आप मुझे पर शक कर रहे हैं तो मुझे स्कूल में पढ़ाने का कोई हक नहीं है मेरवानी करके कल आप मेरा इस्तिफा मनसूर कर लीजिए अच्छ अरे ने ने अजया बबू मैं आप जैसा अभी टीचर नहीं खोड़ सकता इनक्वारी बात में होते रहे कि फिला मैं इस रड़की कोई किस्तुवा ठेराता हूँ आप बताएए इसको क्या सजा दी दिया इसे ऐसी सजा मिलनी चीए सर जो तमाम स्टूड़न्स के लिए एक सबक हो इसे पंदरा दिन के लिए सस्पेंट कर दीजए पंदरा दिन कुछ ज्यादा नहीं होगी बच्ची की पढ़ाई का नुकसान हो जाएगा कोई नुकसान नहीं होगा सर यह उस्तुमें बैटकर पढ़ लेगी शीदा इंटेलिजेंट गर्ल बस कीजिए अब बेकार में मेरी तारीफ करने की कोई जरूरत नहीं मुझे स्कू अगर लड़कों को इस लव लेटर के बार में जरा सबी खबर मिल गई तो वो तो हंगा मकडा कर देंगे पूछो ना क्या हुआ क्यों हुआ कब हुआ दो जवा दिल में जो होता है सब हुआ ताका ताकी जाका जाकी देखा देखी हो गई लड़की ती कम सिन देखते ही खो गई फिर क्या हुआ मामा लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई वो तो चतुर चालाक बड़ी थी किसने उसे बनाया अर नाच नचाती थी वो सब को किसने उसे नचाया एक जवा चैला अलवेला अपने शहर में आया प्यार की उसने प्यास जगादी ऐसा जादू चलाया मजनू बेचारा का करता कि लैला खुद पीछे पड़ गई पड़ने को आई कुछ और सबक कुछ और ही पड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजनू से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजनू से लड़ गई चटपट चटपट नटखट प्रेमी प्यार के तट पहुँचे पंसी की धुन सुन राधा जू चमना तट पहुचे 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 जवां उम्र का लड़का है और लड़की नादा नादा कैसे इन में त्यार हो गया सोच की हूं मैं है राव किसी से भी हो सकता है ये प्यार तो है बस प्यार प्यार कोई सीमा ना माने ना कोई दीवार आशितों की यही आरजू दोनों यूही रहे रूबरू अल्ला हूँ, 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 अल्ल जिदवाली की जिस पर अड़ गई अड़ गई पड़ने को आई कुछ और सबक कुछ और ही पड़ गई लैला पेचारी का करती न जरिया मजनू से लड़ गई अंदर ग्लास चाहिए भार क्यों खड़ें तुम हम तोहार का इंतजार कर रहे थे यह यह बताने के वास्ते यह प्रेम पत्र जिया ने तुमको नहीं लिखा है हम इंचोरी से लेकने की कीजास से बहां से निकाल दिये हम इंपने पर नहीं जा है 2.. 38 order का वह मह अछे ठीक हम सच भूलादे है मैं प्रिंसिपल साफ से शिकायत करके मुझसे बहुत बड़ी गल्पी हुए बारी बार शादी के कार्ड पर छपता है लेकिन मेरा नाम तो आपके साथ स्कूल की कमपाउंड से हॉस्टिल के बातरूम तर लिख दिया गया है अब हमारे पास एक ही रास्ता है सर कि हम सच मुझ एक दूसरे के ही हो जाए होश में हो जया चांती हूँ तुम किस से बात कर रही हो मैं तुम्हारा टीचर हूँ जया टीचर और तुम मेरी स्टूडन्ट तरह बात करते हो तुम्हें शरम नहीं आती अब किस मिट्टी के बने हुए सर एक खुबसूरत जवान लड़की अगर किसी मर्द से आई लव यू कहे तो उसे जटका लगेगा खुशी से जूब उठेगा वो जया देखिए सर इनकार मत कीजिए रात को थोड़ी देर सोचिए मेरे बारे में मैं वादा करते हूँ सर्थे बर तो स्कूल में सर खपाते रहते हैं सर एक संदे को छुट्टी मिलती है वो भी फूलों को सताने में गवा रहे हैं कभी तो लाइफ इंजोई कीजिए निलम यह सर यह लड़की तो होस्टल में रहती है इसका जवाब मैं देती हूं तू जा यहां से अरे जाने हो बात दरहसल यह हैस्ता कि मैं होस्टल छोड़कर आपकी पडोसन बन गई हूँ मेरा मतलब यह है कि मैं पानी पूरी शर्मा जी के घर पेंग एस बन कर आई हूँ खाने पीनी और रहने का सब मिलाकर एक हजार रुपया महीना देना पड़ेगा बस यह सोच में पड़ गए सर मैंने तो आपको उसी दिन कहा था कि दुख के तूफान मेंसे खुशी की किनारे पर पहुँच जाना ही सुन्दरकांड है और मेρα सुन्दरकांड है आपको ढूरना-, आपके करीब आना-, आपको पाना जिस पर आज मैंने अपना पहला कदम बना दिया है। ये तुम्हारी नादानी है चया तुम्हारा बच्पना है एक दिन तुम्हें सरकत के लिए पच्टाओगी क्योंकि तुम्हारी इच्छा कभी पूरी नहीं हो सकती अरे सर दुआ नहीं दे सकते तो कम से कम बद्दुआ तो मत दीजिए जैसे तो ये मेरी पहली और आखरी इच्छा है मैं भी देखती हूँ कैसे पूरी नहीं हो देखो चया पेरे हाथ में जाड़ी काटने वाली कैंची है ऐसा नों में तुम्हारा काट दू अरे सर गुस्ता मत हो ये क्योंकि आपका गुस्ता भी अब मेरा इरादा बदन नहीं सकता बाइग कर स्कूल अकेले मठ चले जाना मुझे भी आपने स्कूटर पर बिठा कर ले चलना रास्ते में खुब मज़ेदार बाते करेंगे नमस्ते जी नमस्ते बेटी तुम अंदर जाओ जी आप ये अंदर चलिया ना मैं कबाब में हड़ी बनकर क्या करूंगी मैं यहीं ठीक हो अच्छा आईए जी अरे सोनम ये सब क्या चक्कर है तुम मिट लड़कियों सर को अंदर जाते हुए देखा ये तो मैं भी कई दिन देख रही हूं हर दूसरे तीसरे दिन ये और अलग लड़कियों को लेकि सर के पास आती है कुछ तो बाहर बैट जाती है और लड़की सर के साथ अंदर चली जाती है और फिर लड़की बाहर कि इतनी देर बाद निकलती है कोई 15 मिनिट में निकला कि तो किसी को आदा का जवाब कुछ ठीक नहीं दिया आप मेरे हर जवाब के बाद इस तस्वीर की तरफ क्यों देख रहे हैं यह मेरी दाती है आज वो इस दुनिया में नहीं है लेकिन आज भी जब मैं उस तस्वीर को देखता हूं तो यू लगता है जैसे वो मुझसे बाते कर रहे है एक आ अंद conquest के लिए सिर्फ अंधिरा दूर के लिए हथ रोशनी करने के लिए और क्या चुश्मी लानती से रोश्णी तो होती है लेकिन मेरी दादी कहती थी कि घर में दिया इसलिए जलाया जाता है ताके घर में सुक आए शांती रहे लक्षमी बढ़े आप समझ गई ना कि देखिये मुझे गलत मत समझिये लेकिन ये लड़की भी मुझे ये आप क्या कह रहे हैं मैं आपको कैसे गलत समझ सकती हूं आप एक अनाथ लड़की से शादी करके अपना घर पसाना चाहते हैं ये तो बहुत ही नेक काम है वैसे आप फिकर मत किजिए मेरे अनाथाश्र म में साड़े तीन सो लड़किया है जब तक आपको अपनी पसंद की लड़की नहीं मिल जाती मैं बराबर यहां आती रहूंगी शुक्रिया मुझे लड़की में ज्यादा कुछ नहीं लड़की पड़ी लिखी हो समझदार हो और मेरा घर बस आ सके बस यही कुछ गुंच च करते हैं जी मैं ही आजे कुमार सकसे मैं शिवनननन अनाथाश्रम से आई हूं मगर रोज यह औरत आती वो जी उसकी तबर ठीक नहीं है इसलिए नहीं आई वो अच्छा कोई बात कहिए मैं लड़की दिखाने लाई हूं लड़की मुस्लिम है आपको कोई अतराज तो नही आये यह यह लो अपना ही नाम अच्छी एक्टिंग करने का आप चलो फूटो यहां से आपका नाम सुल्ताना रजिया चमचम अनीस मचमच रजिया सुल्ताना बेगम ठीक है ठीक है मैं याद कर लूँगा क्या मैं आपसे कुछ पूचने की जुरुत कर सकता हूं क्यों नहीं बड़ी शौक से लेकिन मैं भी आपसे कुछ सवाल पूचना चाहूंगी अच्छा तो यह बताईए गाई बच्छडे को जब जरन देती है तो बच्छडा फौरण मा का दूद पीने के लिए उसके संद को ढून लेता है उसे कैसे पता चलता है कि दूद वहाँ है यह क्या सवाल हुआ आप ही बताईए जानवर तो बेजुबान होते हैं हम इंसानों की तरह अपने बच्छे को बोल के बता नहीं सकते फिर भी उनमें सोचने समझने की सौलेट कैसे होती है विना बटाए अपने मा के संद से दूद कैसे पीते है अगर यह सवाल आप मुझ ज अच्छा अच्छा तो यह बात है जानवरों को पांच सेंस होते हैं फिर भी कुद्रती तोर पे उन्हें सब पता चलता है और इंसानों में छे सेंस होते हैं फिर भी उनमें अकल ही नहीं क्या मतलब मतलब यह कि औरत के आचल में पलने वाला बच्चा जो बच्पन से औरत क इतना ना समझ हो जाता है, जो इंटेव्यू लेनी की जरुवत पड़ती है। पूरा नहीं मानना, मगर आप किसी स्टेनो या टाइपस्ट का इंटेव्यू ले रहे हैं, जो आपसे ये कहें, कि उन्हें दस सालों का एक्सपीरियंस है, तो आपको खुशी होगी। अगर मैं आपसे ये कहूँ, कि मुझे शादी के दस सालों का एक्सपीरियंस है, तो क्या आप मुझे अपनाएंगे, अच्छा लगेगा आपको। आप भी मुझे कुछ पूछना चाहेंगे। नहीं नहीं, इट्स ओल ओवर, क्लीन बोई। नहीं नहीं, आप जरूर पूछिए, हो सकता है, जो मैं नहीं जानती, वो आप जानते हो, तो मुझे भी जान लेना चाहिए न। ठीक है, और अगर घर में दिया क्यों जलाती है। मुश्किल सवाल लग रहा है न, कोई बात नी, टेक यर ओन टाइम, आराम से सोच कर बताईए, और अगर फिर भी ना बता पाईए, तो मैं बताऊंगा, आई विल एक्स्प्रेंग तो यूँ अलग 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 मकसद के लिए दिया चलाती है, एक गरीब औरत अपनी कुट घरेलू औरत इसलिए दिया जलाती है, ताकि उसके घर में लक्षमी आए, शान्ती रहे और सुख बढ़े गुड़, वेरी गुड़, एक अगरी सवाल, आपको गाना आता है, क्यों, नहीं आता होगा तो शादी नहीं करोगे, नो, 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 that's the point, that's the point, मेरा कहने का मतलब यह है, कि हर आदमी जब काम से घर लोटता है, तो वो चाहता है, कि वीवी उसका मन बेला है, उसके हा हां, क्यों नहीं, क्यों नहीं, ठीक है, तो फिर मुझे गाना आता है, तो फिर गाएना, गाएना, उसके लिए आपको खुबशूरत वादियों में जाना होगा, जहां चार हो तरफ हरयाली ही हरयाली हो, जहां एक तरफ आसमान से बाते करते हुए पहाड हो, तो दूसरी पानी का खुपसूरत जर्ना जhर्ना हां और हम 30-40 लड़कों के भीच खेरे होंगे हुम प्रेव कर horse कुकु, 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 कुकु दिल बोले कुझा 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 कर दो कर दो कर दो कर दो थाक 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 ति था मैं तुम्य हूशारा जहाँ चाहे तुझे अच्छा है नसीव में रफाया तुझे आ गाई आधा तेरी पसंद मुझे कर लिया तुने र जमन्द मुझे जो था खाब में है वो सामने रोज करेंगे हम कुकु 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 सासो के बंसी बोले कुकु कुकु ठाक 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 तेरे भी ना जिन्दगी अधूरी मेरी कर दे तु हर कमी पूरी मेरी तेरे भी ना जिन्दगी अधूरी मेरी कर दे तु हर कमी पूरी मेरी तेरे लिए कुछ भी मैं कर जाओ जीना तो जीना है कहें मर जाओ जो था खाब में है वो सामने रोज करेंगे हम कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-कू-क साजों की पलसी बुले कुकु कुओ तेरा भे दिल बुले कुकु कु मेरा भे दिल बुले कुकु कु वो वो जो तुम्हारे साथ और थी वो कहां गई कोई खास बाद कहनी है उनसे ने पस यही कहना था कि मैंने तुम से शादी करने का फैसला कर लिया है लेकिन आपने तो अभी तक मेरी शकल देखी भी नहीं शकल मेरी लिए एहमियत नहीं रखती I don't believe in face इंसान का दिल और इसक अपनी बात से मुखर तो नहीं जाएंगे मेरा नाम अजे कुमार सक्सेना मैं एक बार किसी को जबान दे दूं उससे पलटता नहीं हूं thank you sir इसमें thank you अपने जुबान दी है आप अपनी बात से हर्गेज नहीं पलट सकते है तो प्लीज एक बार ट्राई तो कीजी शादी करके हां sir हमारी सहली का दिल मत तोड़िए यह बहुत प्यार करती है आपसे अपने टीचर के साथ इस तरह की बाते करते ऐसा बेहुता मदाग करते शरम हम लोगों पर विश्वास करके क्यूंकि उनकी नजरों में हम टीचरों की एक इजजत होती है एक मरतबा होता है बस आपकी स्टूडेंट हो सिर्फ यही वज़ा है आपके इंकार की हां तुम मेरी स्टूडेंट हो इसलिए मैं इंकार कर रहा हूँ क्या बच्पना कर रही है यह ब्रेंट स्टूडेंट ने ने मैं तुझ जाना दूँगा क्या बात है बात क्या वो तो मुझे नहीं माने के स्कूल छोड़का जा रही है बैटी तुने आचानक फसला क्यों किया वो कौन सी चीज़ जो तेरी पढ़ाई की पीच में आ रही ह पढ़ाई जादा जरूरी है या जिंदगी वैसे तो जिद्धी जादा ज़रूरी है लेकिन पशी में समझ लीजिए कि यह मेरी जिंदगी का सवाल है कैसी बात करती बटा तुमिनिया फिकर मत कीजिए मैं जय को समझांगा एक प्रिष और सुरी विस्टर अब कि आपकी स् आज से मैं आपके लिए जया और आप मेरे लिए अजय पिर अजय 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 बाबू आज के बाद हमको आपकी और आपको हमनी परवा करने के जुरूरत कौनों ना ही है हम आज के बाद हम आपको तंग भी ना ही करेंगे कूछो क्यूंकि कल हम सोबा टीचर के साथ करने वाले हैं का करने वाले है साधी यह रहा हमरा साधी का कारण आसी रोड़ेने जरूर आना अच्छ गप ज़रा यह आएंगी हाँ अरे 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 हमनी होने वाली जोरू है इक कोले में काहे कोले जा रहे हो स्कूल का ज़रूरी मैटर है शकून बस एक विने आउ ये क्या सुन रहा हूं है शगुन आपका स्टूडेंट है और आप उससे शाधी कर रही है आजे बाबू आज तक मुझे कई लड़के देखने आए लेकिन उन्हें शाधी के लड़की नहीं बैंक चाहिए सब मुझसे यही सवाल पूछते हैं तुम दहेज में क्या लिखूंगा उसे तो सिर्फ मेरी शाधी की रजामन्दी चाहिए थी सो मैंने हां कर दी शगुन आपका स्टूडेंट है सो वाट अजे बाबू किस कानून ने कहा है किस किताब में लिखा है कि स्टूडेंट और टीजर शाधी नहीं कर सकते अरे सोभा सुभू मेडर papa करी वे पर्सेल मेडर इतना वकत का है को लगा तो दमने शगून बाए dol ने आप जरूरा ना हा जरूरा अ कि क्या बात है सयर्य वह एश जिख पटा है और टीचर साथ शाथ क्यों है अब है आपके पास कोई जवाब है जब मैं स्कूल में बढ़ता था तब एक टीचर अपने स्टूडेंट को भगा ले गया और जानते हो स्टूडेंट के माबाप ले क्या किया खुद कुशी कर ली आज तक वहादसा मेरे दिल में खटकता रहता सवाल भी खुदी करते हैं औ तुम्हारे कमर का पट्टा है यह मंगल सुत्र मंगल सुत्र इसकी इज़त करना सिको देखो जाया मैंने प्रिंसिपल साब से वादा किया है कि किसी भी तरह में तुम्हें मना लूँगा यह फजूल की बाते छोड़ो और सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान दो मैं अपनी कि महलत देती हूं आठ्वे दिन आपको यह मंगल सुत्र मेरे गले में पहनाना होगा वरना जो कहानी आपने मुझे सुनाई है उससे मैं दहराऊंगी क्या मतलब यही कि आपकी स्कूल का एक टीचर एक स्टूडेंट को भगा ले गया था और उसके माबाप ने खुदकुशी कर ली अब आप अपनी स्टूडेंट से शादी नहीं करेंगे तो वह समुंदर में दूब कर खुदकुशी कर लेगी और बदनामी होगी आपकी कि अच्छा नहीं किया जया खुदकुशी की धमकी देकर सर को बहुत बड़ी परेशानी में डाग दिया विचारे कल से घर में ताला लगा के गए हैं कई तेरे डर्शे चेर छोड़के ना भाग गए हो अरी ने ने बहु देखो लगता है सर आ गया मगर स्कूटर के एक आजे बाबू अचानक आउ कर लेओ नमस्ते भाबी हमका बताया तक ना है अज्ये बाभू ये कैलकुलेशन आपने बहुत अच्छा जमाया एक माली दो फूल पधाई हो जाए अरे क्या कर रही हूँ यह अरे ठरो तुम रिवाज के मतादिक जब नई दुलन घर में आती है उसके आर्टी उतारी जाती है रिवाज के हिसाब से लड़के वाले के रिष्टेदार आने वाली बहो को सोने के गहने भी पहनाते हैं कौन करेगा इतने सारे रिवाज मस्तिघ जी का अपना तो कोई है नहीं लड़की पहले ये नात है मस्तिघ जल्दी में आनाथ आश्रम में शाधी करके आ गए बात जिवाज निवाना भी तो ज़रूरी है आज से हम अजय की पत्ली के रिष्टेदार अच्छे बाबू अरे पहले डिरामे भी रामी लेखते थे क्या कब किसे घर में लाना है कब किसे किसका किरायदार बनाना है यह सुर्टाल का संगम आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं वैसे मेरा कैल्कुलेशन कुछ और कह रहा था पर आपने तो कुछ और ही कर दिया अच्छी तुम यह क्या कर रही हो फिर और कहा जाओ वाँ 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 इसे कहते हैं जब उपरवाला देता तो छपपर फाड़ के देता किसी की पांचों उगलिया घी में होती है और को गी को तरस जाता है पानीपुरी जी आप खड़े क्यों है बैठिये मैं ज़रा चाय तो कि यह क्या कर रही हो तुम जयों से जाओ तो हगरात की सेज सजा रहे हूं ताकि आपको दूसरी बार क्या याद रहे जब मैं दुल्हन बन कर आऊंगी तो यह सेज खुझ सजा कर रखेगा देखो जया मैंने सिर्क तुम्हारी वज़े से इतनी जल्वाजित शादी की ताकि तुम्हारा भविश खराब नहों, और तुम दुबारा स्कूल जा सको। आपने शादी किसी लिए भी की सर, वगर अच्छा किया। कम से कम इसी बहाने आपको थोड़ा एक्सपीरियंस समिल जाएगा। हमारे वक्तिया एक्सपीरियंस बहुत काम आएगा। जियाद आप अकवास मत करो नहीं तो मैं जान से माड़ा लूगा। मैं एक शादी शुदा आदमी हूँ, I'm a married man. आप एक शादी तो क्या, साथ शादी कर लीजे। तब भी मैं आपके आठवी बीवी बनकर इस घर में आऊंगी। यह मेरा वादा है सर, this is my challenge. जज तुम हो, और यह कोट भी तुम्हारा है, मगर आज फैसला हम सुनाएंगे। हमारे भाई को अगर हमारे हवाले नहीं किया गया, तो तुम्हारे सभी लोगों को मौत की सजा में लेगी। Yes officer, क्या position है। तक्रीप और हमारे सो आदमी अंदर प्रसे होगी सर, और सबसे बड़ी बात यह है कि जजसाब भी उनके कब्से में हैं। Fire! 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 और उसने कहा है कि हर आदे मिनट के बाद हमारे एक एक आदमी को मौत के घाट तर देगा आप जल्दी दे कुछ फसला किजिए सर अरे ओ मंत्री मेरी रिहाई के सिवाई तेरे बस और कोई चारा नहीं रहे देख कि अब टेप्टन चोटे को उपर लाय जा रहा है कि अब जो करेशा में पूंछा है कि छोटे मेरे भाई ल OVERना के करी कैप्टवाई कि अपने भाई को साथ नहीं ले जाओगे ल्गेंगे ल focus पूँछट कद्मों के था ने हैं तुमसे ही कुछ प्ड़ाज फासले पर हिंप्जमत है तो ले जाओ इस से ले जाओ, लेकिन याद रखो, इसे तुम यहाँ से जिन्दा वापस नहीं ले जा सकते इसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े तुम्हें जूडने पड़ेंगे क्या समझते हो तुम लोग, अपने जिस्म में बंबान कर जान देना सिर्फ तुम ही लोग जानते हो हम भी जान देना जानते हैं फर्ख सिर्फ इस बात का है कि तुम अपने स्वार्ट के लिए जान देते हो और हम अपने देश के लिए जान देते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा, हम बुल्बुले हैं इसके, ये गुलस्ता हमारा Captain, लगता है हमें बातल मन फसायदा आरहा है Captain! Captain! क्या चाहते हो तुम मेजर आजाद कालीफुर से ट्रांसफ़रों कर जहां तुम जा रहे थे वहां तुम नहीं यह जाएगा क्या चाहते हो तुम यहादा हो तूम यहाद है तो बहुत खुश किस्मत है सरस्वती जो तुझे देखते यो मासे शादी के लिए फौरन तयार हो गया वरना उसने तुमसे कितने मुश्किल सवाल पूछे थे अच्छा लेकिन हो सकता है जो सवाल उसने मुझसे शादी से पहले पूछे है वही सवालो तुमसे शादी के बात पूछे तो आगरायत के दिन सरस्वती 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 क्या हुआ अरे तुम रो रही हो क्या हुआ किसी ने कुछ कहा तुम से मैं एक अनात हूँ मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे आप जैसा पती मिलेगा मुझ से शादी करके आपने मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान किया है अरे मैंने तुम पर कोई ऐसान नहीं किया मैं एक मर्द हूँ और हर मर्द को एक जीवन साथी की जरूत परती है तुम्हें एक औरत हो और तुम्हें सहारा देने के लिए तुम्हें एक जीवन साथी की वी बोर्थ आर सेलिंग इन दे सेम बोट यू फॉलो मी गूल चलो चलो आओ बैच वांट सम्वाटर अरे यह क्या तुम नीजे क्यों बैठ गई आपके बराबर बैठना ठीक नहीं लगता नहीं नहीं चलो उपर बैठ तुम मेरी बीवी हो खुलाम नहीं जिखो सस्वती मुझे सिर्फ तीन लोगों से प्यार है नंबर वन मेरी दादी जिन्होंने मुझे पालपरुश कर बढ़ा कि नंबर टू मेरे गुरुची किन्होंने मुझे सिक्षा दी और नंबर तीन तुम से क्योंकि अब तो मैरी बीवी हो ये नमबर इससे पहले उन किताबों का था लोग मुझे कितावी कीड़ा कहते हैं ओ हाँ, जरो वाँ से मिल्टन की पैरड़ाइस लाउस नाम की किताब लाना प्लीज जी उस किताब में मिल्टन ने ये लिखा है कि अगर पती-पत्नी एक दुसरे को अच्छी तरह समझ के जिन्देगी गुजारे तो उनकी जिन्दगी स्वर्ख से भी सुन्दर हो सकती है ये क्या उठालाई तुम आपने काफी बड़ा नाम बताया था ना तो उसे साब से मैं सबसे बड़ी किताब ले आई बड़ी तुम कहां तक बड़ी हो अरे चुप-चाप क्यों खड़ी हो पांचवी क्लास पांचवी क्लास तो फिर तुमने अपना नाम सारस्वाती क्यों रखा मैंने नहीं रखा बच्पन में माबाप ने रखा था मुझे धोका देने के लिए इसमें मेरी कोई गलती नहीं है जब मैं पांचवी में आई तो मास्टर ने कहा मुझे चौथी में होना चाहिए जब मैं चौथी में गई तो उस मास्टर ने कहा कि मुझे तीसरी में होना चाहिए फिर मैं तीसरी पास करके चौती में गई, चौती पास करके पांचवी में गई, फिर चौती में आई, फिर तीसरी में आई, ऐसा तीन बार हुआ, फिर मैं बढ़ी हो गई, फिर छोटे-छोटे बच्चों के जाथ स्कूल में पढ़ने में मुझे शरम आई, मैंने छोड़ द चुंत नहीं, अरे यह क्या डबल मिनी में सर हिला रही हो, अगर आती है तो इस तरह सर हिला, और अगर नहीं आती तो इस तरह सरह हिला, आती है, गुड़, खाना बनाना आता है तू तो एकदब पगली है रे गर्दन हिलाकर इशारी से कह देना साथ आता है और फिर धीरे धीरे सीख लेना मगर जूप बोलना तो पाप है ना दीदी कोई पाप पाप नहीं है जैसा मैं कहती हूं वैसा कर वरना तिरा घर बसने से पहले ही उचर जाएगा अरे तुम गेरी सोच में क्या पड़ गई मैंने तुमसे पूछा था तुम्हें खाना बनाना आता है आता है चलो शुक्र है देखो मुझे खाने का बहुत चौक है और वेजिटेन से ज्यादा मुझे नॉनवेज बहुत पसंद है ऐसी बात नहीं है अगर वेजिटेन में को अच्छी चीज मिल जाए तो वह भी मैं खा लेता हूं लेकिन नॉनवेज में मुझे सब कुछ पसंद है चिक्कन मटन फिश प्रॉन कबाब तगली कबाब पाया गुर्दे का पूरे सुनो सरसुपी जहां तक हो सके मर्ग को बोलने मत देना मगर फिर भी अगर वो तुमसे ज्यादा सवाल जवाब करे तो फौरण बटी बंद कर देना बटी बंद कर देने से मर्ग का मूर बदल जाता है और वेजिटेरिन में वेजिटेबल पुलाओ व अरे वाँ मैं तो समझा था तुम इस मामले में बिल्कुल भोली हो अरे दादी मा इस तरह आखें फार कर क्या देख रही हो बंद करो ना अपनी आखें सरस्वती भाबी ओ भाबी ओ भाबी ओ भाबी इन्होंने शायद मेरे बारे में ये सोचा था के पड़ी लिखी तो बहुत हाफसेट हो गए इसका मतलब रात को नहीं नहीं वो तो मैंने संभाल लिया रात को सोते सोते चार बज गए मगर भाबी अब अगर उनको पता चल गया कि मैं अनपड़ होने के साथ साथ खाना बनाना भी नहीं जानती तो पता नहीं और कितने हाफसेट हो जाते इसलिए मैंने सरहला कर कह दिया मुझे आता है मगर वो रात को कहने लगे कि सुबा जगा देना क्या देकर हाँ याद आया ग्यास काफी अरे ग्यास काफी नहीं लेकिन अब मैं कैसे बनाओ मुझे तो बॉर्डर लग रहा है अगली कहीं कि इसमें डरने के का बात है हम है ना अरे जरासी भी अर्चन आए तो तुम हमारे पास चलियाना जी जखना नहीं आहिस्ता इस्ता ठीक हो जाएगा अब थंकू भावी थंकू नहीं थांक्यू थेंक्यू थेंक्यू वह क्या कॉफी बनाई है यू हमें मेंड माई डे रात को मैं ऐसे नहीं कहा था ऐब भगवान ने तुम्हारी कुछ बातों को छोड़कर तुम्हें बहुत गुनी बनाया जी जाता है सुभे सुभे तुम्हें इनाम दे दूं आपको स्कूल पॉंचने में देर हो जाएगी ना आप नहांकर तयार हो जाएगे मैं नाश्ता बनाती हूँ अरे छोड़ो नाश्ते को चोड़ो यह लो सरसुती छोले पूरी और आलू क टुम्हें पराठे तुम बहुत अच्छी वह थेंग यूंज अश्टे इस वह थे चल़ आ जाता है यह थे पांपूरी शर्मा जी हमेशा तुम्हारी थारीफंगे धोल बजाते रहते हैं कि मेरी बीवी से अच्छा कोई आलू का पराठा नहीं बना सकता लेकिन तुम्हार तक्कर लेने के लिए मेरी बीवी आ गई है सरस्वती तो फिर भावी पराशा कैसे लगा अब हम क्या कहें पर हम तो मना कर देंगे सर्मा जी से कि हमारे पारीष का ढोलना पीटा करें हाँ डाडा अरे सरस्वती जड़ा सुरो तो अब भी स्कूल जाने को दिल नहीं कर रहा है क्या ने ने वह बात नहीं है वह क्या है कि स्कूल में मेरे साथ दस पंद्रा कुवारे टीचर भी बढ़ाते हैं इससे पहले क्यों मेरा मजा खुडा है मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि शाधी के कितने फाइदे होते हैं चिक्किन करी बनाकर स्कूल बिजवा दो है ह् तुम सोच क्या रही हो जो कि ने मैं बडियोगा खाना लेने प्यून का भेजूंगा चिक्किन बिर्यानी चिक्किन मटन चिकन फ्राय मरगी भावी भावी तो शकारी है अब मैं क्या करूं कहां जाओं चिक्किन फ्राय चिक्किन मटन अब मैं क्या करूं क्या नहीं करूं खुछ समझ में नहीं आता क्या होगा अब आप बताईए जब वो चपड़ासी आएगा तो उसके हाथ क्या भी जवाऊंगी और जब वो शाम को आकर पूछेंगे तो उनको क्या जवाब दूँगी मेरी तो जान निगली जा रही है मेडम मैं स्कूल चाहिए हूं सापका खाना लेने जह है वो देख खाना ले जाने के लिए प्यून आया है अब वो पिचारी क्या करेगी या पता सुबह से देख रहे हूं उसने तो खाना बनाने की तैयारी की ही नहीं नमस्ते मिम साप नमस्ते लाइए बाबू बाबू रुखो अरे यह क्या कर रहे हैं आप अज़े सब्सक्राइब अरे यह तो खाली है त्यारे पतिदेव नाराज मत हो ना मगर सच यह है जो आप देख रहे हैं मुझे खाना बनाना नहीं आता आपकी नालायक पत्नी सरस्वति है कि अधुक्ति कि अधुक्ति दालें का वो तुम सब्सक्राइब तुम इत्ती जैंवी क्यों वाय इसो स्केट मारिये मुझे मेरे खाना पकाने के बारे में तो आप समझ ही गए होंगे सिर्फ मैं अकेला नहीं पुरा स्टाफ ही समझ गया वाव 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 क्या बिर्यारी विजवा इतनी सब लोग अपनी उंग्लिया चाटे रह गए जी चाना तुम्हारे हाद चुम्डूं यह देखो मैं तुमारे लिए क्या ला है यह गजरा यह साड़ी अच्छी लगी जी तो फिर चले कहां बेडरूम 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 यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगारी थक्का लगा यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगारी थक्का लगा घरम हो गया इंजिनीस का थक्का दे पाजा यह माल गड़ी यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगारी थक्का लगा यह माल गड़ी ड्राइवर में तिरा थोड़ा रुक जा थोड़ा रुक जा चालू करूंगा इंजिनीस का तू तरती है क्या यह माल गड़ी यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगारी थक्का लगा वद्पी है कंग मारे लंबा सफर है तू रफ्तार बढ़ा दे मन्जिल पर हमें पहुचा दे पपी है कंग और लंबा सफर है तू रफ्तार बढ़ा दे मन्जिल पर हमें पहुचा दे कभी कभी हम तेज चलेंगे कभी कहीं दम लेंगे है हम दोनों जो चाहें करेंगे आखों में सिगनल हरा दी दिया अब तू सोचे क्या ये मालगड़ी ये मालगड़ी तू ठका लगा ठका लगा रे ठका लगा गरम हो गया इंजिनीस का ठका देता जाओ ये मालगड़ी ये मालगड़ी ड्राइवर में तेरा थोड़ा रुकजा थोड़ा रुकजा रुकजा बढ़ा रुकजा एक डब्बे में बच्चे होंगे एक डब्बे में तुम हम ये प्यार अपना न होगा कम एक डब्बे में बच्चे होंगे एक डब्बे में तुम हम ये प्यार अपना न होगा कम तेरे चलाने से ही चलूँगी तू रोगे तो रुखूंगी तेरे ही संग हमेशा रभूंगे पूंचा नीचा जीवन का रस्ता संभर संभर के चलाओ ये मालगारी ये मालगारी ड्राईवर में तिरा थोड़ा रुख जा थोड़ा रुख जा चालू करूंगा इंजिनीस का तू दर्थी हट्या ये मालगारी ये माल गड़ी तू थस्कलगा रे थस्कलगा गरब हो गया इन जिन्निस्ना थस्का देता जा ये माल गड़ी ओई ओई ये माल गड़ी तू थस्कलगा रे थस्कलगा सब्सक्राइब करें अच्छा कि अच्छा कि अच्छा सुनो रुको ये तुम रख लो ये किसलिया मेडम अरे कल तुमने बहुत बड़ा काम किया अगर होटल से खाना लेकर तुम सहाब को ना खिलाते तो पता नहीं उनके कितनी डांट से नहीं पड़ती मुझे ये खाने के पैसे भी है और तुमारा ये नाम भी है मैंने कुछ लिक है मेडम ये खाना जया नहीं दिया था किसने क्या नाम बताया तुमने जया ये जया कौन है वो वो कौन है ये जया यह वो यूपके पढोस भी रहती है पढोस में Quri, कौन है रे तू? स्वर्क से उतरी हुई अथ्थरा इसमझती है क्या आपने आपको? हां? मेरे पती को खाना क्यों भीजवाया है तूने? अरे तू होती कौन है मेरे पती को खाना भीजवाने यहाली वो मेरा पती है मैं उसे खाना भेजू मेरी मर्दी हमारे बीच में आने वाली कौन होती है मेरा पती तुझे बाहत अच्छा लगता है क्या अरे रहा नहीं जाता तो शादी क्यूं नहीं कर लेती परे अमर्दों पर नज़रें क्यूं डालती फिरती हैं सित तुम दोनों में सजाए कॉन है हां यह चिपकली फी दिखाय डेते न सब बाहर आ जाएंगे चल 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 यहाँ सपूप अब बोल, बहत तरस आ गया था तुझे उन पर, उन्हें भूका रहते देख नहीं सकती थी तू, हैं? तूने क्या समझा था, कि तू चुपचाब अपना खेल खेलती रहेगी और मुझे कुछ पता नहीं चलेगा, ए इतनी ही आग लगी है तुझ में, तो कहीं और जाकर बु कहा लेगी, तो तू घलत समझती है, क्योंकि दूसरी बातों में मैं तुझ से बहुत आगे हूँ, सरस्वती, उससे में इनसान अपने काबू में नहीं रहता, तुमने ये बात सावित कर दी, अरे इतना लंबा चोड़ा भासन सुना दिया बैचारी को, ये जानने की कोसिस भी नहीं की कि उसकी गलती क्या है, अरे जानती भी हो, कितना अच्छा दिल पाया है उसने, हाँ, हाँ, आप तो तरफदारी करेंगी ही उसकी, आखिर किरायदार है आपकी, और मैं कौन हूँ, एक पड़ोस वाली, बस, सरस्वती हद से जारा, अब आपके बारे में मैं करने का काम कर रही है, अपने बड़े-बड़े डोरे मेरे पती पर डाल रही है, आज जो मेरे पती के साथ कर रही है, कल वो आपके पती के साथ भी कर सकती है, मगर आपके पती की तो उमर हो चुकी है, इसलिए आपको तो कोई चिंता नहीं, मगर मेरे पती तो अभी जवान है खुबसूरत है और उपर से बोले भी है उन्हें तो दुनिया की बुरी नजरों से बचाना पड़ेगा न मुझे सरस्वती तुम बिला सोचे समझे बहुत जादा बोलती जा रही हो रहने दीजिए भावी मैंने भी आपकी बहुत इज़त कर ली आज के बाद आपकी शकल नहीं देखूंगी ठेरो जब जाही रही हो तो यह जिसकी है उसे वापस करती जाओ क्या मतलब है आपका यह जैन आप नहीं तो मेरे गले में डाली ती यह जरूर थी मकर यह हमारी नहीं है जया की है उस तन जब तुम व्यहा के आई थी न तो सब तुम्हें अनात अनात कह रहे थी जैस यह देखा नहीं गया चांती हो क्या बोली भाबी और बड़ी उमीदों के साथ अपने पती के घर आती है और पहले दिन उसके साथ कोई इस तरह का बरताव करे यह ठीक नहीं है इसका को हो गया हो गया हो गया सत्या नास मुझसे आग लगे मेरी जबान को विना सोचे समझे पता नहीं क्या-क्या बोल गई इसलिए लोग कहते हैं भाबी इंसान का पड़ा लिखा होना बहुत जरूरी होता है मैंने उस बेचारी का दिल लिखा है उसका जो मुझे अपनी सगी बेहन की तरह समझती है ओ जया जया ओ जया मेरी बेहन मुझे माफ कर दे मेरी मत मारी गई थी जो बिना सोचे समझे तु तुझे भी तो अपने मुझे कुछ बोलना चाहिए था ना मगर तु बोलती भी कैसे मैंने तुझे बोलने का मौका ही कहां दिया अब मैं समझ गई तुने मेरे पती को खाना क्यों बिज़वाय था ताकि तेरी बड़ी बेहन को गालिया ना पड़े सुन मेरे साथ बात नह अराज है देख इदर तेरी दीदी तेरे सामने हाथ चोड़कर माफ ही मांगती है अपनी दीदी को माफ नहीं करेगी मुझे तेरी सारी शर्ते मंधूर है तुम बोल कर सही एक हफ़ते की अंदर अंदर खाना बनाने के सारे तरीके तुम्हें सिखने पड़ेंगे एक अफ़ते के अंदर लेकिन मुझे सिखाएगा कौन मैं तू लेकिन क्या मैं सीख पाऊंगी वो सब तो मुझ पर छोड़ दो नहीं सीख सकोगी तो जीजा जी को खाना भिजवा भिजवा कर अपना बना लूँगी मंजूर जया तुमने जो जो चीज बोली थी न मैंने सब डाल दी अब अगर सब्दी ठीक नहीं बनी तो इसमें मेरी गलती नहीं तुम्हारी गलती होगी आप फिकर मत कीजी देदी सब्दी फर्स क्लास बनेगी अच्छा जरा चक के तो बता आप खुदी चक लीजी ना तू चक ना ठीक है करम है सुपाव थांको थांको नहीं दीदी थांक्यू आरे वहीं तो बोल रही हूं ना थांक्यू पता है मास्टर ची जब घहर आएंगे तो क्या कहेंगे कुछ नहीं दीदी सीधा पैड्रूम ले जाएंगे बेशरा अच्छ जया की बच्ची पुट्टो मेरे भाई अच्छ जाएंगे चले आता है यह गलती बच्चे की है बच्चे की कल्ती अपकी है और आप वोसे बच्चे की कल्ती आपकी है अच्छ जाएंगे बच्चे की तांक से खून निकल रहा है इसे होस्पिल अब बाभु साहब आप कर दो भाई गाड़ी आप चला रहें लो इंट्री का बोर्ट नहीं दिखाए दिया आपको गलती हो गई माफ कर दो अरे काई कि कोई माफिया भी नहीं चलेगे आपको आप कर दो अब यह कि यह तुम ठीक हो मैं ठीक हूं सर तुम तुम समालो कि मैं आता हूं सर एक्सिलेंट के ओपर से लाई जगने पे उतर आए यह देखिए यह लिक्या दादा की रही है हां इंट्री में कैसा है तो बोल दिया बाबू को गलती हो गई माफी मांग लिए अब क्या अंदर क्या है यह अंदर क्या है आम है आम कि अग्या है कि अग्या है कि अग्या है अरे ऐसा क्या बना रही हो जो इतनी देर कर रही हो आज बहुत कुछ बनाया है मैंने अलू के पराठे हलवा पूरी प्छना और आम यह आपके लिए नहीं है सिर्फ आमलेट मेरे लिए बाकी सब किसके लिए अपनी छोटी बेहन के लिए तुम्हारी छोटी बेहन वो कब पैदा हुई अरे कल जिसने मुझे बचाने के लिए अपना सर फुड़वा लिया था वो जैया आप नाश्ता कीजिए तब तक मैं उसे खिला कर आते है ह earn क्यों देखरी हो दादीमा नीद धीरे वह लड़की एपनी द्रशद हरी है अब इसनके समझ भी आराा कुछ आईडिया का एट्धार्श मेह शोच्राइब मा सब्सक्राएं यूक्यन जाएगा के मुं बड़े एंसम दिख़ाई दे रहे आज क्या बात है शर्मा जी आज बड़े अच्छे सुर में बात कर रहे आ वह क्या है मेरे स्कूटर का पिछला टाइर पंचीर हो गया इस डिए सोच हाच आज आपके साथ है यह ठहरी है आपका पिछला टायर पंक्चर है लेकिन मेरी पिछली सीट पर सिर्फ और बैठ सकती है कोई बात नहीं मैं लिफ्ट के लिए और भी बन सकता हूं तुम ठहरो मैं तुम्हारी भाबी की नाइलोन की साड़ी बैठ कर आता हूं मैंने और रत की बात किये चक्के है रब मतलब एक के कैलकुलेशन की बडह है मुझेधी पता है यह गुरूपि का टिकट खरूगा तो बस में आराम दस आलदा के खाते हूं गया शूंकर टाये इसकी तब्यूरत ठीक नहीं है तरस्वती मुझे वैसी देर हो रही है यह यह आटो बैट कर चलिए आप पर कमाल की बात करते हैं अस्पताल रास्ते में ही तो है छोड़ देंगे तो क्या फरक पड़ जाएगा अब यह कहां आटो ढूंडेगी चल बैठ जाया टाटा है टीक से पकड़ के बैटना गिर जाएगी इस रोमांटिक वॉज में कें यू गिम मी सम आईडिया यह कौन है बस बस सवाल का जवाब दीजी Τबाब क्या हो गया आपको अब मुझे नहीं जानते मैं तुमको जानता हूँ जया पर तुम इनको नहीं जानती जानती हो अभी इन्होंने मुझसे क्या कहा यही के स्कूटर की पिछली सीट पर ये सिर्फ अपनी पत्नी को बिठाते हैं अच्छा? इसके अलावा ये किसी और को नहीं बिठाते ये इनका असूल है अज्जे बाबू अब आपका असूल क्या कहता है? जया आपकी पत्नी है या इसकी शकल देखकर आपने अपना असूल बतल दिया है अब चुप क्यों है सर जवाब दीजिये ना आप चुपरो देखिये शर्माजी बस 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 बंडर फूल एक्टिंग बंद कीजिये मुझे अपने सवाल का जवाब मिल गया है वैसे हमारा केलकुलेशन भी यही कहता है चया या मंगल सूत्र मुबारक हो All the best Thank you, sir Bye शोटे बोला, निकल हरामजादे, मैं तुझे तेरी मकसद में काम्याब नहीं होने दूगा, तुझ ऐसे देश दिरोई के हाथ हो, अपने देश को बर्बाद नहीं होने दूगा रामसेंग, यस सर, गेट वाले को रिलीव करो, ओके सर पता नहीं सर, क्या मनहुद जमाना आ गया है, सर कोई सोच सकता था, हमारे देश में ऐसे भी दिन आएंगे, क्या बात है सर, यह टेलेग्राम, यह टेलेग्राम किसका है, अपनी जयाक है, उसके पिता मिलीटरी में थे टेर्रिस को रोकते रोकते शहीद हो गए, उनकी आई-कमार निकाया कि जब तक यह मामला ठंड़ नहीं हो जाता, तब तक जयाको यहीं रखा जाया, वहां न गए जाया, सर व अरे पान नहीं चाहिए, हम तो तुम से यह पूछ रहे थे, कि हमारे इलाके में कोई अनाथा शर्म है क्या, आपको अनाथा शर्म की जरूत काय को पड़ गई, घर छोड़के वहां काय जा रहे हो, मुझे अपने लिए नहीं चाहिए, जया के लिए चाहिए, बेचारी अन कि बेचारी को अनाथा शर्म में भरती करा दे, दूसरे अनाथों की कमपनी में कुछ रहेगी, तुमारा कैलकुलेशन क्या कहता है, हमरा कैलकुलेशन यह कहता है, कि हम तुमको जितना कमीना समझते थे, तुम उसे दूई कदम आगे हो, चुत पराइए और हाथ हड़ आए अरे यह दुख का समय, जब उबचारी को तो हार मदद का जरूरत है, तुम कुछ रुप्यों के लिए उसे अपने घर से निकाल रहे हो, अनाथा शर्म बेज रहे हो, हम भगवान से यह प्रात्ना करेंगे, कि तुमें जल्दी अनाथ बनाए, और हम तुमको लेके जबर्दस्ति कुछ तकी तरह पीटते हुए, जगुन, छोड़ूगा नहीं मैं तुझको, मैं तेरे को भी अनाथा बनाया, तो मेरा नाम पानी पूरी नहीं, जया किसी अनाथा अशर्म में रहने जा रही है, किसी में क्यों, वहां क्यों नहीं जा तुम थी, वहां तुम् किसी बाती, अनाथा अशर्म में रहने की बात कर रही है, और आपके कानों में जूं तक नहीं रहेंग रही सेरस्वती, हम अपने सर पर क्यों मौन लें, हजींब बात करते हैं आप, जया तो मेरी बेहन जैसी है, लब किसाली जैसी हुई होई उसकी ए, हमारे घर में रहेग आपको तो कोई इतराज नहीं है इतराज हो भी तो मैं क्या कर सकता हूं वह सारी वजय बताने पड़ेंगी मेरी तरफ से वह खुशी से रह सकती मुझे क्या थैंक यू देखा जाया तुम्हारे जीजा जी ने क्या कहा जाना अंदर इस तरह फेंकने से क्या ये चलने लग जाएगा उल्टा और खराब हो जाएगा अरे मेरी किस्मत ही खराब है कितने प्यार से कसट लायता सोचा था राद बैठकर गाना सुनूँगा अरि ये कसट प्लेर ही नहीं चल रहा मगर मैं भी हार नहीं मानूँगा चाहे सारी राद वह भी जाए इसे ठीक करके मैं गाना सुनकर ही रहूँगा तो और मुझे तो यूहीं समझ रखा है पता है जब हमारे आश्रम में कोई बड़ा आदमी आता था तो सब लोग मुझे गाने के लिए कहते थे अच्छा अरे इतनी बड़ी बात तुम सुवागरात के दिनी बता देती तो तुम्हारा कुछ जाता आपने पूछा ही नहीं मैं कैसे बताती ओ करेक्ट अब जो मुझे पता चल गया है तो जल्दी से एक अच्छा सा गाना सुनाओ सुनाओ हाँ अच्छा क्या हुआ तरवाजा खुल है तो क्या हुआ कोई बात नहीं जया बाहर सुए मैं नहीं चाहती है आपके सिवाए मेरा गाना कोई और सुने हाँ यह भी ठीक है ठीक है तरवाजा बन करके आता हूँ यह चलो अब सुनाओ अब किसे शर्म आ रही है आप से अरे दूसरी बातों में तो शर्म नहीं आती गाना गाना में शर्म होगी चलो गाओ नहीं आप मेरी शकल देखेंगे तो मुझसे गाना नहीं गया जाएगा आप उस तरह मूं करके बैठिये ना तो फिर तुम्हें मैं गाते में देखूंगा कैसे आहां गाना देखा थोड़ी जाता है गाना तो सुना जाता है मुरिये ना अच्छा बाबा यह लो भगवान भगवान ए दुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मेरे ना ले भगवान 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 के लिए सोजाओ सरस्वती मुझसे तुम्हारे यह दर्द भरे नाले सुने नहीं जाते सोजाओ जैया जब मैं आनाथ आश्रम में गाना गाकर सुनाती थी न तो लोग मेरी कितनी तारीफ करते थे मगर कल रात मेरा गाना सुनते ही वह स्थो गया हो सबता उन्हीं बहुत नीन दा रही हो नहीं जैया आज सुबा भी ठीक से बात नहीं कि उन्हें मुझसे मैं तुझे गाना गाकर सुनाती हूँ तु सच सच बता न मैंने कैसा गाया यह पकड़ हाँ ऐ दुनिया के रखवाले सुन दर्द बरे मेरे नाले सुन दर्द बरे मेरे नाले भगवान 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 देदी आपका गला बहुत अच्छा है लेकिन आपका गाना बहुत ही बकवास है कोई बात नहीं जिस तरह मैंने आपको खाना बनाना सिखाए था ना उसी तरह एक हफसे में आपको गाना गाना भी सिखा जूँगी ओके सची हाँ ला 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 चुप क्यों हो गई गावना डावना लीलो लीलो मेरा इंतहा दीदू दीदू में तुम पड़ जाँ प्यार की जोडी से बाध की जखेंगे जाओगे अब तुम का लीलो लीलो मेरा इंतहा लीलो लीलो मेरा इंतहा दीदू दीदू में तुम पर जाँ ओ प्यार की जोडी से बाध की जखेंगे जाओगे अब तुम का लीलो लीलो मेरा इंतहा दीदू दीदू में तुम पर जाँ तूने आपा हाथ मेरा कंगन पंगन लगने लगा तूने आपा हाथ मेरा कंगन पंगन लगने लगा ओ तेरी पायल छनकी तो आंगन आंगन लगने लगा कोई शेक आयत तुझ कुन होगी पूरे कर दूंगी सब अर्मा ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जा ओ प्यार की दोरी से बांध के रखेंगे चाओगे अब तुम का हाथ ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जा जब मैं देखूं तुझ को सनम मिट जाता है हर कोई गम जब मैं देखूं तुझ को सनम मिट जाता है हर कोई गम चल बन के सिंते रहो सीने से तुम लिपते रहो तेरे सिवा है क्या दुनिया में तु मिली तो मिले दो जहा ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जा पर प्यार की जोड़ी से माध के रखेंगे चाओगे अब तुम कहा ले लो ले लो मेरा इंतहा दिदू दिदू मैं तुम पर जाँ ओ प्यार की जोरी से बांध के रखेंगे जाओगे अब तुम कहाँ लेलो लेलो मेरा इंतहाँ देदू देदू मैं तुम पर जाँ जया, जया, लुका, मैं हस्बेंड बाथरूम बनी केम, वी आर पुजा, आई ग्विंग, फ्लावर चुनिंग और कमिंग, हाँ, ओके ओके अरे सरस्वथी, कहा हो तुम जड़ा बाथरूम में आना, फुला पीट पर साबून लगाना, मेरा पीट पर हाथ नहीं पहुंच रहा अरे सरस्वथी, कहा हो, आऊना अरे सरस्वथी, आ गई तुम अरे खड़ी क्यों, आऊना लगाऊना साबून अरे ये क्या करी हो तुम, ये तो कपड़े दोने का साबून है, पीट चिलोगी क्या ये लो, ये लगाऊ अरे का हाथ लगते ही जैसे, बदन में बिजली सी दोड़ गई हो सरस्वथी, पहली रात को मैं थोड़ी चलबाजी कर गया था ना अगले अत्वार को छुट्टी है ना तो मैं मगर सरस्वथी ये जैज, अब से घर में आई है ना, सारी छुट्टियों का मज़ा ही किरके रहा हो गया तुम कुछ ऐसा नहीं कर सकती कि अगले इत्वार को किसी बहाने उसे दो-चार गंड़ी के लिए घर से भाहर बेजदो हां अरे सरस्वथी तुम चुप क्यों हो दौब आओ ना, आओ ना, सरस्वथी सरस्वथी आओ ना, आओ ना किससे पूछ कर तुम मेरे बातुर में गुसाई और तुम वरी हिम्मत केसे होई कि तुम मेरे पीटपा साबन मलो यह पसीना क्यों छूट रहा है पसीना नहीं पानी छूट रहा मेरे नहा कर आ रहा हूं हमार पढ़ाए सुरू चलो, आज मैं तुम्हें आपोजिट सिखाऊं डे का, नाइट, प्लैक, वाइट, गर्ल, बॉय, अगली, पिछली, आइसट अगली नेक्स लेशन, सही जवाब देना, सर किसले बना है, जूते खाने के लिए, आग किसले बनी है, मारने के लिए, मुह किसले बना है, हराम कमाल चबाने के लिए, उंगली किसले बनी है, उंगली अब तोहार लेसन खतम अब हमार प्रेम का लेसन वाज सुरू हो आउव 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 तरस्पती मैं आग्या हूं डालिंग तरस्पती शुरूर तरस्पती यह क्या आज इतनी जद्धी वापस आ गया वाइफी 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 यह कह जरा और यह जरे भी क्या हुआ सोला सत्रा अठ्रा उन्नीज को बीथे वे तो एक हफता हो गया अब क्या प्रॉब्लम है आज मैंने मंगल बार कबरत रखा है न इसलिए तो फिर कल क्या था देवी माँ कबरत था और पर्सों संतोशी माँ कबरत था मेरा अरे हफते में कुल साथ दिन होते हैं और तुम उनमें सत्रा लोगों के वरत रखती हो चल्दी ट्यूशिन निपटा कर कितनी उमीद लेकर आया था कि तुम और तुमने सारी उमीद पर पानी फेर दिया इतने नाराज क्यू होते हो मैं कोई भागी थोड़ी जा रही हूं कल ले आना कल मेरा कोई वरत भी नहीं है अ आज की बात कर रहा हूं आज क्या करूं चलेबी और गजरे का लो फेंक तो इन चूले में कजरे और चलेबी को चूले में क्यों फेकते हैं मुझे दे दो ना मैंने कोई वरत प्रत नहीं रखा है आज कर दो तरिया है हुआ है मुटे अधर स्वाटी तरस्वाटी सरस्वाटी जरा पाणी लाना सरस्वाटी दरस्पती दरा खांची की दवाल आना, ग्राइकोडीन साफॉ कख साफॉ साफ.. साफ ! साफ.. अरे साफ? कख फहें साफ.. कख अ h के लिए में नीन यह आती सरस्वती मुझे बहुत डर लग रहा है सरस्वती मैंने कहा ना आज नहीं कि खड़ा है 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 दर पे तेरे आशिक खड़ा है खड़ा है, खड़ा है, खड़ा है, दर पे तेरे आशिक खड़ा है खोल, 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 दर्वाजा खोल, बोल, बोल, प्यार के दो बोल खोल, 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 दर्वाजा खोल, बोल, बोल, प्यार के दो बोल खड़ा है, खड़ा है, खड़ा है, दर पे तेरे आशिक खड़ा है तेरे माठे पे लाल लाल टी का, दिल लगाने को दिल करता है तेरे माठे पे लाल लाल की का, दिल लगाने को दिल करता है तेरी सागर से गहरी आँखे, धूब जाने को दिल करता है चारे दिवाने जाने जा जूटे, तारी फोसे क्यों तु लूटे जानो मैं जानो मैं जानो, जानो तु छलिया पड़ा है खड़ा है, खड़ा है, धर पे तेरे आशिक खड़ा है कोल, खोल, खोल, दरवाजा कोल, बोल, बोल, प्यार के दो बोल खड़ा है, खड़ा है, धर पे तेरे आशिक खड़ा है बंद खिरकी है, बंद दरवाजां, तुछ बिना मैं खोलूँगी खड़ी खड़ी क्यों तुछ सचाए, तुछ से ना मैं बोलूँगी कर दे उजाले, खुंगट क्यों डाले, हम तेरे चाहने वाले होजा तु होजा मेरी होजा, हाँ बंद ये जिद पे अड़ा है चाचा सूजा तु सूजा तु सूजा, क्यों मेरे दर पे खड़ा है खड़ा है, खड़ा है, खड़ा है, दर पे तेरे आशिक खड़ा है खोल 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 दर्वाजा खोल अरे बोल बोल प्यार के दो बोल खड़ा है खड़ा है खड़ा है दर पे तेरे आशिक खड़ा है जया मैं तुम्हें अखेले में मिलना चाहता हूँ कल स्कूल के कमपाउंड के भार ठीक तीन बजे हलो कैप्टिन मैं भूला बोला हां भूला कहो चोटे की हलत बहुत खराब है उसे यहां से निकालना बहुत ही मुश्किल है लेकिन दो बातों का मुझे पता चला है पहली तुम्हारा भाई आज यहां एस्टी स्कूल रूपनगर के टीचर अजे सक्सेना की वज़े से गिरिफता रहा और दूसरी बात उसने वो न्यूक्लियर बॉम कहा क्या ख़बर लगी न्यूक्लियर बॉम हलो हलो यही जैरा सोचो जैया सोचो अगर उसे तुम्हारे बारे में पता चलेगा तो कितना दुख पहुंचेगा उसे जैया अगर सरस्वती के लिए तुम्हारे दिल में थोड़ा सा भी प्यार और मेरे लिए जरा से भी इज़त हो तो मैं हाथ चोड़कर बिंती करता हूँ दूर चली जा हमारी जिंदगी से तुम सरस्वती से कुछ भी कहो, कोई भी बहाना बनाओ, मगर चली जाओ हाँ, ये बात सच है कि मैं कभी आपसे शादी करना चाहती थी मगर ये भी बिलकुल सच है कि जिस दिन आप दीदी को दूलहन बना कर अपने घर लाए थे उसी दिन मैंने आपकी जिंदगी से निकल जाने का फैसला कर लिया था और अगर दीदी से न मिलती तो शायद अब तब चली भी गई होती मगर उनसे मिलने के बाद ही मुझे पता चला कि आप मेरे कारण जर्दी में एक ऐसी औरत से शादी कराए है जो पूरी तरह आपके लाइक नहीं है आपकी पच्छी को खाना बनाने नहीं आता दाना गाने नहीं आता पढ़ना लिखना नहीं आता यह सब जानकर मुझे बहुत दुख हुआ दिल की किसी कोने में आपने आपको गुनेगार समझने लगी और उसी दिन मैंने फैसला कर लिया कि मैं आपकी पत्वी को सब कुछ सिखा कर आपके लाइक एक काबल पत्वी बना कर आप लोगों की जिस्दिगी से बहुत दूर चरी जाओंगी जया जया यह तुम यह तुम क्या कह रही हो सर हमेश आपके साथ मजाग करती हूँ ना शायद इसलिए आज आप मेरे सच को मजाग समझ रहे है मगर यह सच है बलकुछ सच है मैं अपना काम पूरा कर चुकी हूँ और आज आज आप से भी दूर जा रही हूँ क्या हो रही है हमरा क्या क्या कहता है पबले बहुत बलबले है अज जाफ्ड़र लाफ़्र टार और झाफ्ड़रस काम पूरा-बले है ख़ँ तकाम पूर्ण सच को रहे है पुर्ण धुकी है तू अजैस सक्सेना है जिहां मिलना तो तुझसे ही था याद तो होगा थोड़े वक्त पहले तूने एक बहुत बहादर बागी को ग्रिपतार करवाया था मैं उसका बड़ा भाई हूँ मेरी मुलाकात पहले भी हो चुकी है तूसे सब सीमन नी मेरी गाली के नीचे एक बच्चा आगया था याद आया तू वह पहला आदमी जिसने मेरे ग्रेवान पर हट डाला था तू वह पहला आदमी ज जिसकी वज़े से महारे मकसद में रुकावट आई है तू यही वह आदमी है जिसकी वज़े से मेरा भाई हमारे दुश्मनों के अंटे में कहे थे तू ने बहुत नुक्सान पहुचा है हमें अज़ो है सिक्टियरा चर्णा पूस्तीयघ में अज़। हम जाड़ जाड़ अौफ बाड़ चारे सहां इड़ कि रड़ र rally दो झालो फिल पर ईाड़ महें जाड़ ढ़ बाड़ आमजादे, तुले मेरा सुरेख गवार दिया आरा महारनादे सा मुचा महारनादा, मुचा महारनादा मुचे! रिप में, रिप में, मुचे! आमो उसी के बेचा आमजादे परिंसिपल के बच्चे, जा जा कि अपने मंत्री को बोल दे कल बारा बजे तक अगर मेरे भाई को सलामती से यह नहीं पहुचाया जया तो उसके बाद हर एक घंटे में एक बच्चे की लाश तोफे में भेजूँगा ऐसे यह बताने की जरूरत नहीं है कि हम जंगी बागियों के लिए जंदगी कोई माइने नहीं रखते चाहो तो फौच भेजकर हम पर हमला करवा देने मरते वक्त भी अगर यह बटन दबा दियां तो इस खुबसूरत इमारत के नीचे तमाम बच्चे दफल हो जाएंगी समझ गया ना प्रिसिपल के बच्चे को ही तुम शायद जब स्कूल में थे तो तुमारे प्रिंस्पन ने तुमको सिखाया नहीं था क्या रोगने वाला सुरज एक दिन डूप जाया करता है हर पैदाने वाली जिंदगी एक दिन मर जाया करती है हाँ कुछ मासूमों को वक्त से पहले मौत आ जाती है मगर जालिमों को भी मौत आती है बहुत भैंकर मौत आती है जैसे तुम तुमें भी एक दिन मौत आईगी ऐसी मौत आईगी कि तुम्हें अपनी मौत से नफ्रत हो जाएगी बहुत जल्दी मौत आईगी तुमको कि कुछ नहीं हो सकता मेरे अजिक जान हो सकती अगर मेरे पति को चो गया ना तो मैं में यहीं तुम्हारी द हीलीज कर सर पटक कर जान दे दूंगी पेटी सरकार के कि कंछा कर aí करीब जनता आपको माई बाप समझती है ऐसे होते हैं माबाप दूसरों की बच्चे मौत के मुह में फसे हैं और आप यहां आकर हाथ पर हाथ धरे बैटे हैं बेटी तुम मेरी भी तो सुन अजे सिर्फ तेरा पती है मेरा कुछ नहीं है पीटी मेरा तो विद्यारती भी है मेरा बेटा भी है मेरा तो डबल लोग समने है पीटी यह मत रख अच्छा यह मत रख इस यह जब यह आपके साथ हो रहा था यह आने वाले तूफान की एक अलामत है अब यह देख लड़की ने आपके दामन को जंजोड़ा भी थोड़ी दिरे में तमाम बच्चों की माबाप आएंगे और आपसे सवाल करकर कि आपके दामन को तार-तार करके रख देगे कुछ कीजिए लेकिन मेरी समझ भी नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ उनकुछ बच्चों की रहाई के बदले अपने भाई की रहाई मांगते हैं वो हमसे कि योग के लिए बाम कहा रखा है नहां चुपा रखा है बाम तो क्या तेरा बाप भी बताएगा डालो सालिक अंदर कोन नहीं बोलेगा कि बताएगा र्ताएगा, सतना में पागा अंजर, रिए नहीं पाईब एन्धा ओंट और ani कि कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुअ कर दो कर दो कर दो ाजने 갔ında हम करें करें हम करें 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 वा करें करें वाल हाँ अजे सुनो अजे मैं बोला हूं सर क्या फैसला किया आप लोगोंने क्या सोचा बच्चों के बारे में इस पागल के भाई को रहा करें की नहीं पहली मेरी बात सुनो उस पागल का भाई मर चुका है सर इसके बारे में अगर कप्तान को पता चलेगा तो क्या होगा इन बच्चों का कौन बचाएगा इन बच्चों को गुरू देवं माता पिता इस संसार में गुरू का नाम भगवान और माता पिता से पहले लिया जाता है इस संसार में गुरू का रदुबा भगवान और माता-पिता से भी उचा है वर आज तुमको वही साबित करना है कि तुम इन बच्चों के माता-पिता भी हो तुम इन बच्चों के गुरू भी हो My son, all the best All the best, my son All the best क्या हुआ सर, क्या कहा प्रिंसिपल साब ने शरारते करने के लिए शरार पे? हाँ जे, लेकिन मेरे अंदाज में अ-शाय, ज़िवा, जब करी फो चैनल ऐसे ज़िवा इसे ज़िवा ली आज, पंपंपंपंवानी करो इसके क्या हिए लाज, ली जबार में सारे बच्चे उसे घेर के खड़े हैं चल्दी चलिए जाशो श्च फॉनेक इसे सीवियर अस्तमा का अटेक हुआ इसे अस्पिताल पहुचाना हम उस्पाली है यह अस्तमा की मरीज आप स्कूल के रिकॉर्ड देख जीशा है समझ जी पीजो तो अज़ता, से लागे, उसका माठ, उसका माठ सुनना, वो एंटेना लगाया न, एंटेना, हाँ, उदर से, हाँ, वो ग्रेकरर का, वो बक्स कोल, क्या गरो, अरे, बक्स समल के कोल, आगे से कोला, समल के, पीबे दीरे, अब क्या करो, अब हाँ से रेडियो लाग, अब ही, अब फोर रेडियो में सब, ब्लूचिप निकाल, बॉक्स में से रेड वाली चिप, उसमें रेडियो में डाल, इसमें की चिप उसमें डालू, रुक, रुक, ने, ब्लू वाली, रेड वाली, रेड वाली उसमें रेडियो में डाल, ब्लू वाली उसमें बॉक्स में डाल, अब मैं, अब मैं काफी ठीक हूँ भगवान का शुकर है उठो जा, उठो अब में अब में का तुकर में का शुकर में अब में कुकर ऑफ उठो खूब चुकर को जुकर को जुब टॉझ के वाफ All of you, move! Come on, move! जरो जर्दी, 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 जरो! हमारा कैलकुलेशन कहता है बच्चों का परला भारी हो चुका है लुका! क्याम लो, रएरोई शन कहता है दो क्या है दो कुष्षी जर्दी कर दो कर दो कर खूसर तूसर नार aut कर दो झाल जाल आओ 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 अस्जाना का कि हाराम के बहुत मूटा हो गया चल वितर को संडाज खाने में आग, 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 आग! और बुट मुट तक टावhand शर्डो duckist बुट मुट करो लृट आखूँ झाल लचल से कमार पिलू में रहागोने प्रोत है। घजजए अगए आसे लूदें अगो लूँख रहारा लूँख अगो जने उने लूँख एएएएएएएएएए-गो देवारा दे लूँख वह्षार झरड़ी लूँख एधगों इस वह जोदे लूँख जाएए? MONSTER एक, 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 एक 的 cioè झाल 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 चैया तुम ठीक होना चैया मैं ठीक हूँ आजे आजे आप ठीक तो है हाँ मैं ठीक हूँ भग्वान का लाख लाख शुकर है आप ठीक तो है ना जैया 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 तुमने मुझे जूट बोला तुम ठीक हो तुम्हें कुछ नहीं हुआ तुम्हें कुछ नहीं हुआ मैं आपसे दूर थोड़ी जा रही हूँ मैं हमेशे आपके साथ रहूंगी क्योंकि दीदी जब खाना पकाएगी तो इसके स्वाद में मैं मौझूद रहूंगी जैया देरी जब गाना गाएगी, उसके सुरो के संग मेरी सुर्पी मिलकर गूण गुनाएंगे म्हें तुम देदी जब भी कुछ लिखेगी न। उसके अक्षरों में मैं दिखाई दूगे तुम्ह जैया जया मेरी बैंड सुनिए जया को ये मंगल सूत्र पहना दीजिए यह क्या समस्वती आप क्या समझते हैं मुझे कुछ नहीं मालूम जिस दिन इसके बिस्तर की सफाई करते वक्त मुझे इसका ये मंगल सूत्र मिला उस दिन मुझे सब कुछ पता चल गया अगर आज आपने इसकी इच्छा पूरे नहीं की तो इसकी आत्मा को शाथी नहीं मिलेगी पहना देजिए हैं नहीं दीदी, इंसान मुरता है मगर उसकी आत्मा नहीं मरती और उस आत्मा में इतनी शक्ती होती है कि वो दुबारा अपने मन जाहें गर्प में जर्म ले सकती है मैं बहुत जल्दा भी के घर जर्म लोंगी सर दीदी की कोख से जर्म लेकर ओकी दीदी जया ओकी सर I will come soon जया I will जया जया